Dosto ab Union Minister Hardeep Singh Puri ji ने पंजाब के संगरूर में Asia के सबसे बड़े compressed biogas plant को inaugurate कर दिया है। Germany ki leading Bio-energy companies में से एक Verbio Ag द्वारा 220 करोड़ रुपए की Foreign Direct Investment के साथ प्लांट को commission किया गया है। संगरूर में compressed biogas plant 20 एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है और प्रतिदिन यहाँ लगभग 6 टन compressed biogas का उत्पादन होता है और बहुत ही जल्द ये प्लांट 10,000 क्यूबिक मीटर के 8 डाइजेस्टर के उपयोग से प्रतिदिन 300 टन पैडी स्ट्रॉ को प्रोसेस करके per day 33 ton of compressed biogas का प्रोडक्शन करने में सक्षम हो जाएगा। ये प्लांट 1 लाख टन स्ट्रॉ को कंज्यूम करेगा, जिसे प्लांट के 10 किलोमीटर के रेडियस में 6 से 8 सैटेलाइट लोकेशन से खरीदा जाएगा। ये प्लांट 40 से पैंतालीस हजार एकड़ में जलने वाले पराली को कम करेगा, जिससे सालाना 1.5 लाख टन कार्बन उत्सर्जन में कमी आएगी। साथ ही ये compressed biogas plant प्रतिदिन लगभग 650 टन फर्मेंटेड ऑर्गेनिक मैन्योर का प्रोडक्शन करता है, जिसका इस्तेमाल ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए किया जा सकता है। इस प्लांट से कई लोगों को डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा। हरदीप सिंह पुरी जी के द्वारा कहा गया कि संगरूर में ये प्लांट कंप्रेस्ड बायोगैस पे आधारित रूरल इकोनॉमी के लिए भारत के मास्टर प्लान की शुरुआत है। इस प्लांट से न केवल संगरूर के किसानों के लिए अतिरिक्त आय होगी, बल्कि ये पराली जलाने के एक एफिशिएंट अल्टरनेटिव भी उपलब्ध कराएगा। यूनियन गवर्नमेंट ने कई वेस्ट और बायोमास सोर्सेज से कंप्रेस्ड बायोगैस के प्रोडक्शन के लिए एक इकोसिस्टम तैयार करने के लिए अक्टूबर 2018 में sustainable alternative towards affordable transportation scheme को लॉन्च किया था। Ministry of petroleum and natural gas के अनुसार संगरूर प्लांट के अतिरिक्त स्टेट स्कीम के तहत 38 compressed biogas plants चालू किए गए हैं। दोस्तों, भारत में greenenergy के प्रोडक्शन को लेकर आपके क्या विचार हैं, हमें comment सेक्शन में जरूर बताएं।